नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel DHAMAKA GK पर। दोस्तों आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ प्रतियोगिता दर्पण बुक के दिसंबर माह के नए एडिशन में दिए गए सार संग्रह के प्रश्नों को। दोस्तों सार संग्रह में विभिन्न विषयों से मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न दिए जाते हैं और सभी प्रश्न आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों इनमें से कोई भी प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है, इसलिए आप इन प्रश्नों की वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो में दी गया कंटेंट पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलते रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सार संग्रह में हमारा पहला विषय है भारतीय इतिहास एवं संस्कृति से संबंधित प्रश्नों का। और दोस्तों हमारा पहला प्रश्न है, प्राचीन भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप तथा द्रोणवाप शब्द क्या निर्दिष्ट करते हैं? प्राचीन भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप तथा द्रोणवाप शब्द क्या निर्दिष्ट करते हैं? दोस्तों आंसर है इसका भूमाप को, भूमाप को। प्राचीन भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप तथा द्रोणवाप दोस्तों ये भूमि की माप के शब्द को निर्दिष्ट करते हैं, भूमि की माप को ये दोस्तों बताते हैं। दूसरा प्रश्न है, अशोक के उत्तराधिकारियों में से किसने देवानाम प्रिय उपाधि का प्रयोग किया था? अशोक के उत्तराधिकारियों में से किसने देवानाम प्रिय उपाधि का प्रयोग किया था? दोस्तों आंसर है इसका दशरथ ने, दशरथ ने। तो तीसरा प्रश्न है दोस्तों, किस ग्रंथ में यह कहा गया है कि जब कोई व्यक्ति संघ में प्रवेश पाता है वह वर्णविहीन हो जाता है? किस ग्रंथ में यह कहा गया है कि जब कोई व्यक्ति संघ में प्रवेश पाता है वह वर्णविहीन हो जाता है? दोस्तों आंसर इसका अंगुत्तर निकाय ग्रंथ में, अंगुत्तर निकाय ग्रंथ में। चौथा प्रश्न है, सैंधव सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? आग ऐतिहासिक काल से, आग ऐतिहासिक काल से। दोस्तों पांचों प्रश्न हमें दिया गया है, चीनी यात्री हेनसांग के नालंदा आगमन पर वहां के किस विद्वान आचार्य ने उसका स्वागत किया था? चीनी यात्री हेनसांग के नालंदा आगमन पर वहां के किस विद्वान आचार्य ने उसका स्वागत किया था? आंसर दोस्तों इसका आचार्य शीलभद्र ने, आचार्य शीलभद्र ने। छठा प्रश्न है, चतुर्वेदी मंगलम का क्या अभिप्राय है? चतुर्वेदी मंगलम का क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों आंसर है इसका करमुक्त भूमि, करमुक्त भूमि। चतुर्वेदी मंगलम का दोस्तों अर्थ है कि करमुक्त भूमि। अगला प्रश्न है, सन 1336 ईस्वी में दक्षिण भारत में विजयनगर की स्थापना किसने की थी? आंसर इसका हरिहर तथा बुक्का ने, हरिहर तथा बुक्का ने 1336 ईस्वी में दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य की दोस्तों स्थापना की थी। नूरजहां का वास्तविक नाम था अर्जुमंद बानो बेगम, अर्जुमंद बानो बेगम। राजपूत मनसबदारों की संख्या किस मुगल बादशाह के राज्यकाल में सर्वाधिक थी? औरंगजेब के शासनकाल में। औरंगजेब के शासनकाल में राजपूत मनसबदारों की जो संख्या थी दोस्तों वो सर्वाधिक थी। दसवां प्रश्न है, अन्न बहुकुर्वित तदवत्रम अर्थात अधिक अन्न उत्पन्न करे, यही हमारा व्रत होना चाहिए। अन्न बहुकुर्वित तद व्रतम, अर्थात अधिक अन्न उत्पन्न करे, यही हमारा व्रत होना चाहिए। यह उल्लेख किस ग्रंथ में है? आंसर है दोस्तों इसका शतपथ ब्राह्मण में, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में। दोस्तों आगे हमारे पास विषय राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित प्रश्नों का, और दोस्तों हमारा ग्यारहवां प्रश्न शुरू हो रहा है, किसने सेंट्रल मोहम्मडन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की थी? आंसर है दोस्तों इसका सईद अमीर अली ने। सईद अमीर अली ने सेंट्रल मोहम्मडन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की थी। बारहवां प्रश्न है, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में एम ए जिन्ना ने दो राष्ट्रों के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? 1940 के लाहौर अधिवेशन में। 1940 के लाहौर अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस समय आई सी एस में भारतीयों की आयु घटाकर 18 वर्ष की गई, लॉर्ड सोलसबरी थे। जिस समय आई सी एस में भारतीयों की आयु घटाकर 18 वर्ष की गई, लॉर्ड सोलसबरी थे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। लॉर्ड सोलसबरी थे दोस्तों सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। कौन कलकत्ता विश्वविद्यालय का प्रथम भारतीय उप कुलपति था? कौन कलकत्ता विश्वविद्यालय का प्रथम भारतीय उपकुलपति था? गुरुदास बंदोपाध्याय। गुरुदास बंदोपाध्याय। पंद्रहवां प्रश्न है, बंगाल विभाजन के बाद पूर्वी बंगाल का प्रथम गवर्नर कौन बना? ब्लामफील्ड फुलर। ब्लामफील्ड फुलर। और सोलहवां प्रश्न है, किसने कलकत्ता में दी नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। सत्रहवां प्रश्न है, किस वायसराय द्वारा कांग्रेस को प्रतिबंधित कर दिया गया था? लॉर्ड विलिंगटन ने। लॉर्ड विलिंगटन ने। अठारहवां प्रश्न है दोस्तों, किस गवर्नर जनरल ने 1899 में कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट पारित किया? इस गवर्नर जनरल ने 1899 में कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट पारित किया? लॉर्ड कर्जन ने। लॉर्ड कर्जन ने। इसकी अध्यक्षता वाले कांग्रेस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ। लाला लाजपत राय 1920 में कलकत्ता में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में। बीसवां प्रश्न है, सन अठारह सौ तिरानवे में सर विलियम वेडरबर्न तथा डब्ल्यू एस कैन ने किस उद्देश्य से इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी की स्थापना की थी? आंसर है दोस्तों इसका, भारत में राजनीतिक सुधार हेतु हाउस ऑफ कॉमन्स में आंदोलन करने के लिए। भारत में राजनीतिक सुधारों हेतु हाउस ऑफ कॉमन्स में आंदोलन करने के लिए। दोस्तों आगे हमारे पास विषय है भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान से संबंधित प्रश्नों का। और दोस्तों हमारे इक्कीसवां प्रश्न है, भारत की संप्रभुता, एकता तथा अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने तथा उसकी रक्षा करने का प्रावधान किया गया है।
राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। बाईसवां प्रश्न है, कानून के समान संरक्षण की संकल्पना कहाँ से ली गई है? अमेरिका से। कानून के समान संरक्षण की संकल्पना कहाँ से ली गई है? अमेरिका से। भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि राज्याध्यक्ष का चुनाव होता है। राज्याध्यक्ष का चुनाव होता है। चौबीसवां दोस्तों प्रश्न हमें दिया गया है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा दी गई है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा दी गई है ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया से। भारतीय संसद बनती है लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति के द्वारा। छब्बीसवां प्रश्न है, उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के नामांकन को निर्वाचन मंडल के कम से कम कितने सदस्यों के द्वारा प्रस्तावित करना आवश्यक है? दोस्तों आंसर है इसका बीस। आंसर है दोस्तों इसका बीस। किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी सुचेता कृपलानी। किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी सुचेता कृपलानी। अट्ठाईसवां दोस्तों प्रश्न है, लोकसभा अथवा विधानसभा के किसी चुनाव प्रत्याशी की जमानत राशि कब जब्त कर ली जाती है? लोकसभा तथा विधानसभा के किसी चुनाव प्रत्याशी की जमानत राशि कब जब्त कर ली जाती है? तो दोस्तों आंसर है इसका, जब वह कुल मतदान के एक बटा छह मत भी प्राप्त नहीं कर पाता है। जब वह कुल मतदान के एक बटा छह मत भी प्राप्त नहीं कर पाता है। उनतीसवां प्रश्न है, विवाह, श्रम कल्याण, आर्थिक व सामाजिक योजना जैसे विषय किस संवैधानिक सूची के अंतर्गत आते हैं? समवर्ती सूची के अंतर्गत। विवाह, श्रम कल्याण, आर्थिक व सामाजिक योजना जैसे विषय किस संवैधानिक सूची के अंतर्गत आते हैं? समवर्ती सूची के अंतर्गत। तीसवा प्रश्न है, प्रांतीय विषयों का केंद्रीय विषयों से पृथक करने के लिए जिस अधिनियम में पहली बार संवैधानिक नियम बनाए गए थे वे थे भारत सरकार अधिनियम 1919। भारत सरकार अधिनियम 1919। दोस्तों आगे हमारे पास विषय भारत एवं विश्व का भूगोल। तो दोस्तों इसमें हमारे अब प्रश्न शुरू हो रहे हैं इकतीसवें प्रश्न से। समुद्र की एक चौड़ी उपखाड़ी प्रवेश मार्ग जो आकार में अवतल हो क्या कहलाती है? समुद्र की एक चौड़ी उपखाड़ी प्रवेश मार्ग जो आकार में अवतल हो क्या कहलाती है? खाड़ी। आंसर है इसका खाड़ी। जल निकास प्रतिमान जिसमें सहायक नदी या लंबवत मिले क्या कहलाता है? जाली यानी कि फंकरी। मानसूनी वन का एक अन्य नाम है उष्णकटिबंधीय पतझड़ वाले वन। उष्णकटिबंधीय पतझड़ वाले वन। चौंतीसवां दोस्तों प्रश्न है, डैश एक स्थिर तारे के संदर्भ में पृथ्वी द्वारा अपनी कक्षा में दिए गए बिंदु पर लौटने के लिए लिया गया समय है। डैश एक स्थिर तारे के संदर्भ में पृथ्वी द्वारा अपनी कक्षा में दिए गए बिंदु पर लौटने के लिए लिया गया समय है नक्षत्र वर्ष।
नक्षत्र वर्ष। भारत में कौन सा राज्य देश का सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफी अकेले पैदा करता है यानी कि उत्पादन करता है? तो दोस्तों आंसर है इसका कर्नाटक राज्य। वायुमंडल की सबसे निचली परत का क्या नाम है? क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल। कार्यकीय रूप से शुष्क मिट्टी की क्या विशेषता है? मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी। मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी। दोस्तों वीडियो में दिया गया कंटेंट पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलते रहे। दोस्तों आगे हमारे पास प्रश्न है अड़तीसवां प्रश्न, लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को कहते हैं प्लूटोनिक चट्टाने। प्लूटोनिक चट्टाने। लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को कहते हैं प्लूटोनिक चट्टाने। प्लूटोनिक चट्टाने। उनतालीसवां प्रश्न है, जब अर्धचंद्र होता है तो सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्र के बीच का कोण होता है नब्बे डिग्री। नब्बे डिग्री। चालीसवां प्रश्न है, अंडमान निकोबार द्वीप में गद्दीदार चोटी यानी कि सैंडल पीक कहाँ स्थित है? उत्तरी अंडमान में। अंडमान निकोबार द्वीप में गद्दीदार चोटी यानी कि सैंडल पीक कहाँ स्थित है? उत्तरी अंडमान में। दोस्तों आगे हमारे पास विषय पर्यावरण एवं जैव विविधता से संबंधित प्रश्नों का, और दोस्तों हमारे प्रश्न शुरू हो रहे हैं इकतालीसवें प्रश्न से। कौन सा एक नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है कि वह एक प्लवमान यानी कि फ्लोटिंग वनस्पति से युक्त अनूप यानी कि स्वैम्प होने के कारण समृद्ध जैव विविधता को बढ़ावा देता है? आंसर है दोस्तों इसका केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क। दोस्तों ये आपका मणिपुर राज्य में स्थित है केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क। कौन सा एक नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है कि वह एक प्लवमान यानी कि फ्लोटिंग यानी कि तैरता हुआ वनस्पति से युक्त अनूप स्वैम्प होने के कारण समृद्ध जैव विविधता को बढ़ावा देता है? केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क। पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? केरल राज्य में। पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? केरल राज्य में। ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए। पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए। किस देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है? नॉर्वे में। किस देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है? नॉर्वे में। पैंतालीसवां दोस्तों प्रश्न हमें दिया गया है, ग्रीन हाउस इफेक्ट वह प्रक्रिया है। ग्रीन हाउस इफेक्ट वह प्रक्रिया है जिसमें वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा सौर विकिरण शोषित कर लिए जाने से वायुमंडल का तापमान बढ़ता है। जिसमें वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा सौर विकिरण शोषित कर लिए जाने से वायुमंडल का तापमान बढ़ता है, तो दोस्तों उसे हम कहते हैं green house green house effect प्रक्रिया। छियालीसवां प्रश्न है, भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity N C M B किस शहर में स्थित है? जामनगर, गुजरात में। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity N C M B किस शहर में स्थित है? जामनगर, गुजरात में। प्रतिष्ठित टॉयलेट पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? पर्यावरण सुरक्षा में। पर्यावरण सुरक्षा में। अड़तालीसवां दोस्तों प्रश्न है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है जनेवा में। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित है एम्स्टर्डम में। एम्स्टर्डम में।
एनईए से आशय है national environment authority, national environment authority. दोस्तों आगे हमारे पास अब विषय भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रश्नों का। और दोस्तों इसमें हमारे प्रश्न इक्यावन प्रश्न से सर्वप्रथम किस वर्ष रेल बजट को आम बजट से अलग पेश किया गया था? 1924 से। सर्वप्रथम किस वर्ष रेल बजट को आम बजट से अलग पेश किया गया था? 1924 से। भारत में किस मानक को प्रति व्यक्ति आय की गणना हेतु प्रयुक्त किया जाता है? निवल राष्ट्रीय आय को, निवल राष्ट्रीय आय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कभी-कभी समाचारों में पाया जाने वाला पद वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट किस एक पदार्थ की श्रेणी से संबंधित है? कच्चे तेल की, कच्चे तेल की। कभी-कभी समाचारों में पाया जाने वाला पद वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट किस एक पदार्थ की श्रेणी से संबंधित है? कच्चे तेल की। दोस्तों चौवनवा प्रश्न है, हाल के वर्षों में संघीय सरकार के बजट में व्यय का सबसे बड़ा मद रहा है। हाल के वर्षों में संघीय सरकार के बजट में व्यय का सबसे बड़ा मद रहा है ब्याज की अदायगी, ब्याज की अदायगी। इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। भारतीय आयकर अधिनियम की धारा 88 में उपलब्ध आयकर छूट को समाप्त करने की सिफारिश किस समिति ने की है? केलकर समिति ने। केलकर समिति ने भारतीय आयकर अधिनियम की धारा 88 में उपलब्ध आयकर छूट को समाप्त करने की सिफारिश किस समिति ने की है? केलकर समिति ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक विभेदात्मक एकाधिकारीवादी बाजार में उच्चतर मूल्य आरोपित करेगा जिसमें मांग की मूल्य लोच कम होगी। मांग की मूल्य लोच कम होगी। एक विभेदात्मक एकाधिकारीवादी बाजार में उच्चतर मूल्य आरोपित करेगा जिसमें मांग की मूल्य लोच कम होगी। दोस्तों अगला प्रश्न है अट्ठावनवां प्रश्न, भारत की संचित निधि से निकल निधि निकालने के लिए किसका अनुमोदन अनिवार्य है? भारत की संचित निधि से निधि निकालने के लिए किसका अनुमोदन अनिवार्य है? तो दोस्तों आंसर है इसका भारत की संसद का अनुमोदन अनिवार्य है। भारत की संसद का अनुमोदन अनिवार्य है। जून जुलाई 2021 में स्थापित वर्ल्ड बैंक का विधिक नाम क्या है? दोस्तों आंसर है इसका national asset reconstruction company limited. National asset reconstruction company limited. साठ प्रश्न है, कौन सा संगठन वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक नामक प्रकाशन प्रकाशित करता है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। अगला प्रश्न, अगला दोस्तों हमारे पास विषय है सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी से संबंधित जो प्रश्न हमें दिए गए हैं। इकसठवां प्रश्न है, फूलों के अध्ययन को कहते हैं एंथोलॉजी। फूलों के अध्ययन को कहते हैं एंथोलॉजी।
बासठवां दोस्तों प्रश्न है, बायोगैस मिश्रण है मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। बायोगैस मिश्रण है मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की प्रबलता का मात्रक है डेसिबल। ध्वनि की प्रबलता का मात्रक है डेसिबल। कौन सी गैस या गैस से दुर्लभ गैस कहलाती है? तो दोस्तों आंसर है इसका helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. दोस्तों ये कुल छह हैं जिन्हें नोबेल गैस भी कहा जाता है और दुर्लभ गैसें भी इन्हें कहा जाता है। कौन सी गैस या गैस से दुर्लभ गैस कहलाती है? तो दोस्तों आंसर है इसका helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. Neutron की खोज किस वैज्ञानिक ने की है? चैडविक ने। न्यूट्रॉन की खोज किस वैज्ञानिक ने की है? चैडविक ने। सिम का पूरा रूप है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। सिम का पूरा स्वरूप है यानी कि विस्तार रूप है सब्सक्राइबर्स आइडेंटिटी मॉड्यूल। अगला है दोस्तों प्रश्न, स्त्रियों में रजोनिवृत्ति के पश्चात किस हार्मोन का उत्पादन समाप्त हो जाता है? स्त्रियों में रजोनिवृत्ति के पश्चात किस हार्मोन का उत्पादन समाप्त हो जाता है? तो दोस्तों आंसर है इसका एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? जब ऊपर जा रही हो, जब लिफ्ट ऊपर जा रही हो। जब नर और मादा पुष्प पृथक पृथक पादपों पर पाए जाते हों तो उस पादप को कहते हैं एक लिंगाश्रयी। एक लिंगाश्रयी। जब नर और मादा पुष्प पृथक पृथक पादपों पर पाए जाते हों तो उस पादप को कहते हैं एक लिंगाश्रयी। सत्तरवा दोस्तों प्रश्न में दिया गया है, पैट्रिफैक्शन, इम्प्रेशन और कंप्रेशन प्रकार है जीवाश्म के। पैट्रिफैक्शन, इम्प्रेशन और कंप्रेशन दोस्तों प्रकार है यानी कि टाइप है जीवाश्म के। दोस्तों आगे हमारे पास विषय शिक्षा एवं बाल मनोविज्ञान से संबंधित प्रश्नों से, तो दोस्तों हमारे पास इसमें प्रश्न इकहत्तरवें प्रश्न से, इस मनोवैज्ञानिक ने कहा है कि चेतन मन के साथ अचेतन मन पर भी ध्यान देना चाहिए। आंसर है दोस्तों इसका फ्रायड ने। फ्रायड ने। इस मनोवैज्ञानिक ने कहा है कि चेतन मन के साथ अचेतन मन पर भी ध्यान देना चाहिए, फ्रायड ने। बहत्तरवा प्रश्न है, मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। कथन है ये मैकडूगल का। मैकडूगल का मनोविज्ञान आचरण एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, ये कथन है दोस्तों मैकडूगल का। इस विधि में प्रयोग के दौरान व्यक्ति का मस्तिष्क दो भागों में विभाजित हो जाता है, जिसमें एक भाग निरीक्षण करता है तथा दूसरे का निरीक्षण किया जाता है। आंसर है दोस्तों इसका अंतःदर्शन। अंतःदर्शन। इस विधि में प्रयोग के दौरान व्यक्ति का मस्तिष्क दो भागों में विभाजित हो जाता है, जिसमें एक भाग निरीक्षण करता है तथा दूसरे का निरीक्षण किया जाता है अंतर्दर्शन का। बहत्तरवां प्रश्न है, स्किनर किस देश के वैज्ञानिक थे? अमेरिका के। स्किनर किस देश के वैज्ञानिक थे? अमेरिका के। मनोविज्ञान के संबंध में क्रो एंड क्रो की परिभाषा है।
किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक के अधिगम अनुभवों का वर्णन तथा धारणा ही मनोविज्ञान है। मनोविज्ञान के संबंध में क्रो एंड क्रो की परिभाषा है। किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक के अधिगम अनुभवों का वर्णन तथा धारणा ही मनोविज्ञान है। छिहत्तरवां दोस्तों में प्रश्न दिया गया है, क्रो और क्रो ने किस विधि के संदर्भ में कहा है कि मनोवैज्ञानिक प्रयोगों का उद्देश्य किसी निश्चित परिस्थिति या दशाओं में मानव व्यवहार से संबंधित किसी विश्वास या विचार का परीक्षण करना है। आंसर है दोस्तों इसका अंतःदर्शन। क्रो और क्रो ने किस विधि के संदर्भ में कहा है कि मनोवैज्ञानिक प्रयोगों का उद्देश्य किसी निश्चित परिस्थिति या दशाओं में मानव व्यवहार से संबंधित किसी विश्वास या विचार का परीक्षण करना है। आंसर है दोस्तों इसका अंतःदर्शन। दोस्तों सतहत्तरवां प्रश्न है, किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव व तूफान की अवस्था है, यह किसने कहा है? स्टैनले हॉल ने। किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव व तूफान की अवस्था है, यह किसने कहा है? स्टैनले हॉल ने। अठहत्तरवां दोस्तों प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन करता है शैक्षिक परिस्थितियों में मानव व्यवहार का। शैक्षिक परिस्थितियों में मानव व्यवहार का। दोस्तों वीडियो में दिया गया कंटेंट पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलते रहे। दोस्तों आगे हमारे पास उनासीवां प्रश्न, मनोविज्ञान के संबंध में स्किनर की परिभाषा है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। अस्सीवां दोस्तों प्रश्न है, एजुकेटम शब्द किस भाषा से विकसित हुआ है? लैटिन भाषा से। एजुकेटम शब्द किस भाषा से विकसित हुआ है? लैटिन भाषा से। दोस्तों आगे हमारे पास विषय खेलकूद से संबंधित प्रश्नों का, और दोस्तों हमारे प्रश्न इक्यानवे प्रश्न से इंटरनेशनल वॉलीबॉल एसोसिएशन आईवीए कब अस्तित्व में आया? आंसर दोस्तों इसका एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को। इंटरनेशनल वॉलीबॉल एसोसिएशन आईवीए कब अस्तित्व में आया? एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को। बानवे प्रश्न है, मैराथन दौड़ की दूरी होती है बयालीस दशमलव एक सौ पचानवे किलोमीटर। मैराथन दौड़ की दूरी होती है बयालीस दशमलव एक सौ पचानवे किलोमीटर। पोलो के मैदान का आकार होता है 270 मीटर मल्टीप्लाई 180 मीटर, 270 मीटर मल्टीप्लाई 180 मीटर, यानी कि लंबाई 270 मीटर और चौड़ाई 180 मीटर। किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की सामान्य सामान्य अवधि कितनी होती है? 90 मीटर, 90 मिनट। किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की सामान्य समय अवधि कितनी होती है? 90 मिनट, यानी कि कुल 90 मिनट का जो है वो समय दिया जाता है। अगला प्रश्न है, फ़ी सेकंड किस खेल से संबंधित शब्दावली है? फ़ी सेकंड किस खेल से संबंधित शब्दावली है? बास्केटबॉल से। बास्केटबॉल से। अपर कट किस खेल से संबंधित शब्दावली है? बॉक्सिंग से। अर्जुन पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ? 1961 में। विश्व कप फुटबॉल का सर्वाधिक बार विजेता होने का गौरव किस देश को प्राप्त है? ब्राजील को। और ब्राजील ने यह खिताब पांच बार जीता है। विश्व कप फुटबॉल का सर्वाधिक बार विजेता होने का गौरव किस देश को प्राप्त है? ब्राजील को। और ब्राजील ने यह खिताब पांच बार जीता है। निन्यानवे दोस्तों प्रश्न हमें दिया गया है, पहली बार किस वर्ष उनतीस अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया था? वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में। पहली बार वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में उनतीस अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया था। सौवा प्रश्न है, वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सात। वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या होती है दोस्तों सात। दोस्तों आगे हमारे पास विषय कृषि, और दोस्तों कृषि में हमारे प्रश्न शुरू हो रहे हैं एक सौ एक प्रश्न से। I R twenty और रत्ना दो प्रमुख किस्में हैं धान की। I R twenty और रत्ना दो प्रमुख किस्में हैं धान की। रंजीत सब वन एवं बहादुर सब वन क्या है? धान की दो नई किस्में। रंजीत सब वन तथा बहादुर सब वन क्या है? धान की दो नई किस्में। जया, पद्मा एवं कृष्णा किस धान्य की उन्नत किस्में हैं? धान की। जया, पद्मा एवं कृष्णा किस धान्य की उन्नत किस्में हैं? धान की। शक्तिमान एक और शक्तिमान दो अनुवांशिक परिवर्तित फसलें हैं मक्का की। शक्तिमान एक और शक्तिमान दो अनुवांशिक परिवर्तित फसलें हैं मक्का की। 105 प्रश्न है, भारत में वह फसल मौसम कौन सा है जो मई जून में शुरू होता है और जिसमें धान और ज्वार बाजरा आदि मुख्य फसलें उगाई जाती हैं? आंसर है दोस्तों इसका खरीफ का मौसम, खरीफ का फसल मौसम। भारत में वह फसल मौसम कौन सा है जो मई जून में शुरू होता है और जिसमें धान और ज्वार बाजरा आदि मुख्य फसलें उगाई जाती हैं? खरीफ का मौसम। रबी की फसलों को बोया जाता है अक्टूबर से नवंबर तक, अक्टूबर से नवंबर तक। नागालैंड के पर्वत क्रमश बंजर होते जा रहे हैं, उसका प्रमुख कारण है झूम कृषि, झूम की कृषि। भारत में जायद फसलों का कौन सा मौसम होता है? भारत में जायद फसलों का कौन सा मौसम होता है? अप्रैल और जून। भारत में जायद फसलों का जो मौसम होता है दोस्तों वो होता है अप्रैल और जून। 109 प्रश्न है, गेहूं की अच्छी खेती के लिए कौन सी परिस्थिति समुच्चय आवश्यक है? मध्यम ताप और मध्यम वर्षा। गेहूं की अच्छी खेती के लिए कौन सी परिस्थिति समुच्चय आवश्यक है? मध्यम ताप और मध्यम वर्षा। 110 प्रश्न है, भारतीय चावल शोध संस्थान स्थित है कटक उड़ीसा में, कटक उड़ीसा में। भारतीय चावल शोध संस्थान स्थित है कटक उड़ीसा में। दोस्तों आगे हमारे पास विषय कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित प्रश्नों का 111 प्रश्न है हमारा, कंप्यूटर के प्रोसेसर की गति को किसमें मापा जाता है? M I P यानी कि मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में। कंप्यूटर के प्रोसेसर की गति को किसमें मापा जाता है? MIPS में यानी कि मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में। एक सौ बारहवां प्रश्न है, कंप्यूटर को स्टार्ट या रिस्टार्ट करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? बूटिंग। वेब एड्रेस यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? Uniform resource locator. Web address URL का फुल फॉर्म है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। एक सौ चौदह प्रश्न है, क्यू आर कोड का फुल फॉर्म क्या है? Quick response code. Q R code का फुल फॉर्म क्या है? Quick response code. एक सौ पंद्रह प्रश्न है, कंप्यूटर में गणनाएं करने के लिए कौन सा अवयव मुख्यतः उत्तरदायी होता है? कंप्यूटर में गणनाएं करने के लिए कौन सा अवयव मुख्यतः उत्तरदायी होता है? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी कि A L U, L A L U, arithmetic logic unit. वाणिज्यिक प्रयोगों के लिए उपलब्ध कराया गया पहला कंप्यूटर है था कोबोल। वाणिज्यिक प्रयोगों के लिए उपलब्ध कराया गया पहला कंप्यूटर था कोबोल। एक सौ सत्रह प्रश्न है, ओसीआर का पूरा नाम क्या है? Optical character recognition. Optical character recognition. और एक सौ अठारह प्रश्न है, सीपीयू से कंप्यूटर के परिधीय उपकरणों में डेटा का स्थानांतरण किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है? इंटरफेस। सीपीयू से कंप्यूटर के परिधीय उपकरणों में डेटा का स्थानांतरण किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है? दोस्तों आंसर है इसका इंटरफेस माध्यम के जरिए। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न है, बेसिक कंप्यूटर प्रोसेसिंग चक्र में शामिल होते हैं इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट। इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट। एक सौ बीसवां प्रश्न है, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे डैश भी कहा जाता है। तो दोस्तों आंसर है इसका माइक्रोचिप। माइक्रोचिप। दोस्तों आगे हमारे पास विविध से संबंधित प्रश्न। दोस्तों एक सौ इक्कीसवां प्रश्न है, यह मंदिर गुजरात के कवि कंबोई में स्थित 150 वर्ष पुराना मंदिर है। इसके एक तरफ अरब सागर और दूसरी तरफ खंबात की खाड़ी है। यहाँ मौजूद शिवलिंग को केवल कम ज्वार के घंटों के दौरान ही देखा जा सकता है। दिए गए विवरण में किस मंदिर की बात की जा रही है? आंसर है दोस्तों इसका स्तंभेश्वर महादेव मंदिर। स्तंभेश्वर महादेव मंदिर। यह मंदिर गुजरात के कवि कंबोई में स्थित 150 वर्ष पुराना मंदिर है। इसके एक तरफ अरब सागर और दूसरी तरफ खंबात की खाड़ी है। यहाँ मौजूद शिवलिंग को केवल कम ज्वार के घंटों के दौरान ही देखा जा सकता है। दिए गए विवरण में किस मंदिर की बात की जा रही है? स्तंभेश्वर मंदिर की। स्तंभेश्वर मंदिर की। एक सौ बाईसवां प्रश्न है, धरोहर सीमा शुल्कों और वस्तु एवं सेवा कर का संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? पणजी गोवा में। धरोहर सीमा शुल्क और वस्तु एवं सेवा कर का संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? पणजी गोवा में। पणजी गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय द्रव दर्पण दूरबीन कहाँ स्थापित की गई है? देवस्थल वेधशाला परिसर नैनीताल में। देवस्थल वेधशाला परिसर नैनीताल में। परम सिद्धि क्या है? भारत में विकसित कृत्रिम मेधा super computer. Ocean promise its vision for blue economy किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा। एक सौ छब्बीसवां प्रश्न है, प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था? नरसिंह देव प्रथम के द्वारा। नरसिंह देव प्रथम के द्वारा।
प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था? नरसिंह देव प्रथम के द्वारा। एक सौ प्रश्न दोस्तों दिया गया है, जल्लीकट्टू भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? जल्लीकट्टू भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु राज्य में। इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? तेईस जून को। तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक सौ उनतीसवां प्रश्न है, मड़ई त्योहार किस राज्य का आदिवासी त्योहार है? छत्तीसगढ़ राज्य का। मड़ई त्योहार किस राज्य का आदिवासी त्योहार है? छत्तीसगढ़ राज्य का। दोस्तों ये हमारा अंतिम प्रश्न है। एक सौ तीसवां प्रश्न, संस्कृति और सभ्यता के अध्ययन के लिए स्थापित टैगोर केंद्र कहाँ है? शिमला में। संस्कृति और सभ्यता के अध्ययन के लिए स्थापित टैगोर केंद्र कहाँ स्थित है? दोस्तों आंसर इसका शिमला, हिमाचल प्रदेश में। दोस्तों इसी अंतिम प्रश्न के साथ प्रतियोगिता दर्पण के दिसंबर माह के नए एडिशन में दिए गए सार संग्रह के सभी प्रश्न हमारे पूरे होते हैं। दोस्तों वीडियो में दिया गया कंटेंट पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलते रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।